हेलो स्टूडेंट, तो आज बहुत ही interesting video time and work बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हर एक गवर्नमेंट एग्जाम में आता है। आप इवन पुलिस की तैयारी कर रहे हों, इवन किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन की तैयारी कर रहे हों, बैंकिंग की तैयारी कर रहे हों, इवन कई स्कूल्स एग्जाम्स में भी आता है, स्कूल कंपटीशन में भी आता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत डिटेल में समझाने वाला हूँ और बहुत सिंपल तरीके से। आज के बाद कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर चैनल पर नए हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताकि आगे भी वीडियो में बने रहें। चलिए तो अब देखते हैं हम पहला क्राइटेरिया, किस तरीके की प्रॉब्लम्स होती हैं यहाँ पर। ठीक, तो एक एग्जाम्पल के तौर पर हमने ले लिया है यहाँ पर, let a person A can finish a work in X days. ठीक है, एक वेरिएबल से स्टार्ट करते हैं, and a person B can finish the work in Y days. तो ए जो है वो आपका एक्स डेज में कंप्लीट कर रहा है और वाई जो है वो आपका, बी जो है आपका वो वाई डेज में कंप्लीट कर रहा है। मतलब ए को काम को ये अकेला ए करता है इस काम को तो उसको एक्स दिन लग जाएंगे, और अकेला बी करता है काम तो इसको वाई डेज लग जाएंगे। ठीक है, अब ये एक क्राइटेरिया अलग अलग है, ये तो क्लियर है, लेकिन अगर ये दोनों साथ में करें तो, तो क्या होगा, तो हम देखते हैं डिटेल में, समझिएगा आपको करना किस तरीके से। जैसे आपको ये दो चीज नोट डाउन करनी रहे हमेशा, जैसे ए है कितने डेज में कर रहा है, बी है कितने डेज में कर रहा है। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्वेश्चन में से आपको निकालना है। देन आपका क्वेश्चन का प्रोसीजर क्या होगा, देन आपको करना है। अब आप एक्स डेज में कर रहा है तो ये वन डे में कितना काम करेगा आपको ये निकालना है। ठीक है, कोई आदमी, जैसे कोई आदमी एक काम को दस दिन में करता है, इमेजिन करिए, अगर कोई आदमी एक काम को दस दिन कर रहा है तब कंप्लीट हो रहा है, तो एक दिन में क्या करेगा, एक दिन में क्या करेगा वो एक दिन में उस काम का वन बाय टेन पार्ट वो कंप्लीट कर लेगा। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर आपको सोचना है। ओके, तो हम एक कोई काम एक्स डेज में हो रहा है हमें उससे मतलब नहीं है, अब हमें एक दिन से मतलब है कि एक दिन में कोई कितना काम कर रहा है। तो हम देखते हैं A can finish the work one by X, ठीक है, मतलब फाइव डेज होगा तो वन अपॉन फाइव हो जाएगा, टेन डेज होगा तो वन अपॉन टेन हो जाएगा, इसका ध्यान रखिए।
One by X part of work in a day, ठीक है। इसी तरीके से बी का हो जाएगा, B can finish one by Y, क्योंकि ये वाई डेज में करता था, part of work in one day. One day निकालना बहुत जरूरी है इसके लिए, ठीक। सबसे पहले वन डे निकालेंगे, जैसे अपन वन डे निकालते हैं तो क्वेश्चन आधा तो वैसे ही सिंप्लीफाई हो जाता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं दोनों को टुगेदर करते हैं। तो दोनों को टुगेदर जब हम करेंगे, दोनों को साथ में, तो आपको कुछ नहीं करना है। जैसे इनके ये work है one upon X plus one upon Y, ठीक। देन उसके बाद एलसीएम आप लोगों को आता है, इनका एलसीएम ले लिया तो नीचे मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, ठीक। और ये y यहाँ पे जाएगा, x यहाँ पे जाएगा, उन्होंने अरेंज करके लिखा हुआ है। जैसे one upon x plus one upon Y को कैसे सॉल्व करते हैं, एक्स वाई, यहाँ पे y जाएगा, यहाँ पे x जाएगा, लेकिन उसको हम बाद में ऐसे भी तो लिख सकते हैं क्योंकि प्लस का सिंबल है बीच में, ठीक। तो ये आपका अभी कंप्लीट नहीं आया है आंसर, यहीं पे कई लोग गलती कर देते हैं, ठीक। तो ये क्या है, अ पार्ट ऑफ work, ठीक। ये अब आपको जब डेज निकालने हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको रेसिप्रोकल करना होगा, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर रेसिप्रोकल यूज कर रहे थे, ठीक। तो ये आपका हो जाएगा simply X Y upon X plus Y days. तो यहाँ पे आपको दो चीजें नोट डाउन करनी है, पहले जितने डेज हों उनका रेसिप्रोकल करके लेट कर लेना है वन डे को सिंपली, देन कंप्लीट दोनों टुगेदर काम करना है तो दोनों के रेसिप्रोकल को ऐड कर देना है, सिंप्लीफाई कर लेना है, दोनों कितने दिन में फिनिश करेंगे उस work को, वो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक। ये, ये आएगा। उसके बाद लास्ट स्टेप भूल जाते हैं कई लोग, आपको उसके बाद फिर से रेसिप्रोकल करना है, देन आप बोल पाएंगे कि इतने डेज में आपका काम हो रहा है। चलिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं हम, ओके। तो एक एग्जाम्पल ले लिया है हमने, A can finish the task in eight days and B can finish the task in twelve days, ठीक है, ओके। तो how many days required to finish the task if both are working together. चलिए एजम्पशंस ले लेते हैं। तो ए आपका एट डेज में कर रहा है, तो इसको अज्यूम कर वन डे के लिए अब जब आप अज्यूम करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन एट, ठीक है। इसी तरीके से बी आपका ट्वेल्व डेज में कर रहा है, तो जब बी के लिए आप लेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व, ओके। अब हमें पता ही है, अब दोनों साइमल्टेनियसली work कर रहे हैं तो क्या अप्रोच लगानी है अपन को, दोनों के रेसिप्रोकल को हमें ऐड कर देना है, ठीक है, दोनों के रेसिप्रोकल को हमें ऐड कर देना है। चलिए यहाँ पे हो जाएगा एट इंटू ट्वेल्व, यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व, यहाँ हो जाएगा एट। आगे इसको सिंप्लीफाई कर रहा हूँ मैं, तो ये ऊपर हो जाएगा आपका ट्वेंटी और नीचे आपका क्या हो जाएगा, नीचे इसको ऐसे ही रहने देते हैं, कुछ कैंसिल आउट कर देंगे अपन। ठीक, तो कैंसिल आउट करते हैं तो ये यहाँ पे फोर से हो रहा है, फोर फाइव ज़ा फोर टू ज़ा। ठीक, तो ये सिंप्लीफाई करने के बाद बचा आपका फाइव अपॉन ट्वेंटी फोर, ये आपका आ गया है। अभी फाइनल आंसर नहीं आया है, ध्यान दीजिएगा, फाइनल आंसर नहीं आया है। तो आंसर क्या है आपका, आंसर है आपका ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव डेज। ठीक, और आप इसको बोल सकते हैं, अगर आप डिवाइड कर लेंगे तो बोल सकते हैं फोर पॉइंट एट डेज। ठीक, तो ये आपका आंसर आ गया है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, ये टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। एक स्पेशल वैरायटी है जो और डिस्कस कर रहे हैं, अब ये वाला work आप कर लेंगे। अब इसमें अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स रहता है तो इसका एक मैं एडवांस वीडियो भी बनाऊंगा, जिसको करने के बाद किसी भी कंपटीशन एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। लेकिन उसके लिए इस वीडियो पे पॉजिटिव रिस्पॉन्स चाहिए। पॉजिटिव रिस्पॉन्स मतलब लाइक्स अच्छे हों, इसके, इसके थ्रू सब्सक्राइबर आए हों और वीडियो अच्छी ग्रो करे, तो ऑब्वियस सी बात है work करने में मज़ा आएगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। तो अब एक, एक अल्टरनेट क्राइटेरिया है जिसमें क्या होता है कि ये दोनों काम करेंगे, लेकिन क्या होगा, पहले मान लो ए आ गया काम करने के लिए, पहले आपका ए आ गया काम करने के लिए, तो उस दिन बी नहीं आएगा काम करने के लिए। ठीक, फर्स्ट डे ए आ गया मान लो, तो सेकंड डे आपका सिर्फ बी आएगा, सेकंड डे ए नहीं आएगा। फिर थर्ड डे मान लो फिर से ए आ जाएगा, फोर्थ डे, फोर्थ डे बी आ जाएगा। तो एक तो ये क्राइटेरिया होगा कि पहले ए आ रहा है। एक क्राइटेरिया और हो सकता है कि पहले दिन बी आ जाए, सेकंड डे फिर ए को आना पड़ेगा, फिर थर्ड डे फिर बी आ जाएगा, फिर फोर्थ डे किसको आना पड़ेगा, ए को आना पड़ेगा। तो जो अल्टरनेट डेज क्राइटेरिया होता है इसमें मेंशन किया जाता है कि पहले दिन कौन आ रहा है। ठीक है, पहले दिन कौन आ रहा है, या फिर इसमें बोल दिया जाएगा कि पहले दिन कौन आए कि काम जल्दी फिनिश हो जाए, ऐसा ही बोल सकता है। या पहले दिन आपको टोटल काम दे देगा, बोल देगा इतने दिनों में काम पूरा हो रहा है, तो आप बताइए पहले कौन आया होगा, तो उस केस में आपको दोनों कंडीशन चेक करनी पड़ेगी। ठीक, तो यहाँ पे क्या है आपके दो केसेस हैं।
जिसमें पहले ए आएगा या पहले बी आएगा। ठीक, तो ये दो केसेस होते हैं। तो हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल ये वाले थोड़े से लेंदी चले जाते हैं, समझिएगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है आपको। ठीक है, चलिए, तो केस वन में हमने स्टार्ट कर दिया है ए से। वो क्वेश्चन था हमारा A can finish the work in eight days and B can finish the work in ten days. सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही होता है क्वेश्चन का, how many days are required to finish the task in if both are working in alternate days. देखिए अल्टरनेट डेज मेंशन किया हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि मेंशन नहीं किया जाता। चलिए जो लेट करना होता है वो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको पता है ये एट में कर रहा है तो वन डे में क्या हो जाएगा, one upon eight part of work. B आपका टेन डेज में कर रहा है तो बी क्या हो जाएगा आपका one upon ten part of work one day का। ठीक है, अब हमने दोनों को टुगेदर, तो अपन देख लेते हैं पहले फर्स्ट टू डेज में क्या होगा। पहले ए आया तो ए ने अपना कर दिया वन अपॉन एट वर्क, फिर बी आया तो बी ने आपका कर दिया वन अपॉन टेन। तो टू डेज में निकाल लेते हैं सबसे पहले हम। ठीक है, ठीक, तो इस तरीके से ये टू डेज में निकालिए, हर हर कंडीशन में आपको ये अप्लाई करना है ये टू डेज का। ठीक, उसके बाद एक छोटा सा लॉजिक लगेगा, तो ये ध्यान रखिएगा, टू डेज का लॉजिक इस तरीके से निकालना है। तो आपको पता चल गया, अब टू डेज का आप निकाल लेंगे। ठीक, टू डेज का निकालने के बाद क्या होगा, टू डेज का कैसे निकलेगा, इसको ऐड कर दीजिए। चलिए करते हैं, one upon eight plus one upon ten, क्या हो जाएगा आपका, ये एटी आपका एलसीएम हो जाएगा। ठीक, ये क्या होगा आपका एटी आपका एलसीएम होगा, यहाँ पे आपका आएगा टेन, यहाँ पे आपका आएगा, ये मैं डायरेक्ट तरीके से कर रहा हूँ बिल्कुल सिंपल मेथड से, ताकि आप लोगों को एलसीएम इसका एट्टी नहीं आएगा, अगर एलसीएम मेथड से निकालेंगे कम आएगा, लेकिन मैं ऐसा कर रहा हूँ कि आप फटाफट कर लें क्वेश्चन को। ठीक, ये हो गया, कैंसिल आउट मत करिएगा अभी, ठीक है, कैंसिल आउट मत करिएगा, तो आपको हेल्प हो जाएगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। कर सकते हैं कैंसिल आउट, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्यों करें अभी हम मेहनत क्यों करें, लास्ट में करेंगे सारी मेहनत। ठीक है, चलिए, तो दो दिन में कितना काम हो रहा है, एटीन अपॉन एटी, ये आपका दो दिन का काम है, इसको शिफ्ट कर देंगे तो दो दिन का काम हो जाएगा। अगर इसी मैनर में अगर इसी मैनर में हम चलें तो कितने दिन तक चल सकते हैं, देखिए आपको इसको मल्टीप्लाई करना है कि इससे ज़्यादा ना हो, आपको इससे किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करना है कि इससे ज़्यादा ना हो, सिंपल सा। तो हमें दिख रहा है सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, नहीं एट से भी पॉसिबल है, ठीक, ये अपना हो रहा है फोर से मल्टीप्लाई करने पर, क्योंकि टू डेज चल रहे हैं ना हमारे। ठीक, इसका मतलब एट डेज, ये टू डेज का है टारगेट आपका, तो ये आपका हो जाएगा एट डेज का टारगेट। इसको मल्टीप्लाई करने पे आपका सेवेंटी टू आ रहा है। अगर इसके बाद आप फाइव से करेंगे तो एटी से ज़्यादा हो जाएगा, जो हमें नहीं चाहिए। तो हम ये देखते हैं, ये आपका आ गया है, तो अब यहीं से करते हैं। तो एट डेज मतलब फोर से मल्टीप्लाई करना होगा, ये सेवेंटी टू। तो आप एट डेज में कितना कवर करेंगे, ये काम करेंगे टुगेदर ये। अब ये कैसा है, अल्टरनेट आ रहे थे, लेकिन हमें पता है कि आज ए आया है तो कल बी आएगा, तो दो दिन में इतना ही काम होगा, हर दो दिन में इतना इतना काम होगा, तो ये हमें पता था। ठीक है, अब काम बचा कितना, काम बचा कितना, काम बचा है eight upon eighty, eight upon eighty काम बचा है। इसको कट कर देंगे तो आपका वन अपॉन टेन काम बचा हुआ है आपका। अब आपको करना क्या है, अब ये होगा फिनिश नाइन्थ डे पे, होगा नाइन्थ डे पे फिनिश। ओके, अगर नाइन्थ डे पे फिनिश होगा तो आप सोचिए कि नाइन्थ डे पे आएगा कौन, ए ही आएगा ना, क्योंकि अल्टरनेट टर्न्स चल रहे हैं। ए पहले दिन आया था तो एट डे के बाद नाइन्थ डे पे भी ए ही आएगा। तो ए आया आपका, और ए को काम कितना करना है, ए को काम करना है इतना। ठीक, तो सिंपली आपको क्या करना है, one upon ten divided by A की कैपेसिटी क्या है, वन अपॉन एट। जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो eight upon ten cancel out कर देंगे तो फोर अपॉन फाइव, ठीक, डे, ठीक, डे आएगा। अब आपका एट डे आप ऑलरेडी वर्क कर चुके थे और फोर अपॉन फाइव ये, तो टोटल कितना हो गया, एट फोर डेज। ठीक, तो टुगेदर वर्क करेंगे लेकिन अल्टरनेट करेंगे, उस केस में इस तरीके से केस चलेगा। अब मान लो अगर बी आया होता तो क्या होता, बी आया होता तो भी आपका यहां तक का प्रोसीजर, ये पूरा प्रोसीजर, ये पूरा प्रोसीजर आपका कहां तक जाता, बस यहां पे अपन पहले ए लिख देते, बाद में बी लिख देते, लेकिन टू डेज में तो इतना ही काम करते ये लोग, एटीन अपॉन एटी। ये भी सेम प्रोसीजर होता, ये भी सेम प्रोसीजर होता, ये भी सेम प्रोसीजर, रिमेनिंग वर्क भी यही बचता। मतलब ये लास्ट की स्टेप चेंज होने वाली है बस सेकंड केस में, तो मैं यहाँ की स्टेप्स आपको नहीं दिखाऊंगा, अब सीधे हम लास्ट की स्टेप देखेंगे। ठीक, तो सेकंड केस में अब क्या कर रहे हैं हम, अब बी से अपन वर्क स्टार्ट करवा रहे हैं। ठीक है, तो नाइन्थ डे में आपका क्या बच रहा है, एट डेज तक आपको पता ही क्या हुआ, नाइन्थ डे में आपका इतना work बच रहा था, ठीक है। अब क्या होगा, अब अपना बी काम करेगा इसको, तो बी को काम करने में कितना time लग रहा है, बी का, बी की कैपेसिटी वन अपॉइंट टेन थी और काम भी वन अपॉइंट टेन ही बचा है। देखिए पूरा कैंसिल आउट हो गया, मतलब वन डे लगेगा इसको, ठीक। इसका मतलब एट डेज पहले कर चुके थे और एक दिन ये लग गया, मतलब टोटल कितने डेज लग गए, नाइन डेज लग गए। अब आप इमेजिन करिए, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा होता कि दोनों काम करते हैं और अगर पहले ए आता है तब कम time लगेगा या पहले बी आता है तब कम time, तो आपको देखने को मिल गया कि एक जगह पूरे पूरे नाइन डेज लग रहे हैं और एक जगह एट पॉइंट समथिंग डेज लग रहे हैं, मतलब ए अगर पहले आता है तो काम जल्दी होगा, ठीक है। तो इस तरीके के आर्ली बेसिस पे भी क्वेश्चन आते हैं, तो डे की जगह आवर्स बोल देते हैं, इस तरीके से भी क्वेश्चन आते हैं, तो वो भी इसी तरीके से होंगे, ठीक। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको कर लेना है, ठीक। अब आप चाहते हैं कि हम एक और इसका एडवांस वर्जन वीडियो का बनाएं और उसमें काफ़ी ज़्यादा डिटेल में लेकर जाएं। जैसे यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स और आती हैं, जैसे मैं बता देता हूँ आपको, एक प्रॉब्लम आती है आपकी नेगेटिव work प्रॉब्लम, ठीक है, वो एक एडवांस प्रॉब्लम में आती है। उसके बाद inlet outlet outlet pipes problem, वो भी इसी के थ्रू होती है। मतलब एक पाइप आपका लगा है जिससे पानी आ रहा है, एक पाइप लगा है आपका पानी जा रहा है, दोनों की कैपेसिटी अलग अलग होगी, तो आपसे पूछा जाएगा टैंक कितनी देर में फिल हो जाएगा, इस तरीके से। तो ये सारी प्रॉब्लम्स एडवांस प्रॉब्लम हैं। इन सब के लिए अगर आप चाहेंगे और अगर आपका रिस्पॉन्स इस वीडियो पे अच्छा रहेगा तो हम ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। अब आपको बता देते हैं, अगर आप भोपाल से बिलोंग करते हैं और कोचिंग की नीड है आपको, तो द बूम इंडियन एकेडमी को आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ही करना है, वीडियो को शेयर भी करना है अपने सारे ग्रुप्स फ्रेंड्स के साथ, और उनको बोलना है कि अगर प्रॉब्लम फेस करते हैं इन चीज़ों में तो ज़रूर। और एक बात और बता देता हूँ आप लोगों को कि गवर्नमेंट जॉब्स की जो तैयारी कर रहा है उसके लिए ये चैनल बहुत बड़ा वरदान बनने वाला है, क्योंकि यहाँ लगभग सारे बेसिक्स जो कोई नहीं बताता वो हमने ऑलरेडी बताए हैं इस चैनल पर, ठीक है। और आगे भी हम ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स डाल रहे हैं जो कोई नहीं बताता, ठीक है। तो आपको क्या होता है, एक एज के बाद आप बेसिक प्रॉब्लम किसी से नहीं पूछते हैं, आपको एक अजीब सा फील होता है। लेकिन हमने यहाँ पर ज़ीरो से लेकर स्टार्ट किया है। तो ये चैनल का पर्पस ही ये था कि जो मैथ्स को एज आ phobic मानते हैं, मैथ्स को फोबिया मानते हैं अपना, तो उसको हटाया जाए और अच्छा ग्रो किया जाए, क्योंकि आप सबको पता है कि govt exames में एप्टीट्यूड रीजनिंग आता है और वो बिना मैथ्स के पॉसिबल नहीं है। तो हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें चैनल को भी ग्रो करना है और हमें आपको भी।
बहुत अच्छी पोस्ट डलवाना है। तो आप क्या करें, आप ट्राई करें कि आप हमारी हेल्प करें इस चैनल को ग्रो करने में, ताकि हम अच्छा अच्छा कंटेंट ला पाएँ, time दे पाएँ इस चैनल को। अगर चैनल ग्रो करता है तो मेहनत करने में मज़ा आता है, सीधी बात है ये, आप भी जानते हैं। अगर चैनल ग्रो करेगा तो मज़ा आएगा, क्योंकि अपन यहाँ पे कुछ कॉमेडी तो कर नहीं रहे हैं कि चैनल एक दिन में ग्रो हो जाएगा। चैनल को ग्रो होने में time लगेगा, मुझे भी पता है, क्योंकि एजुकेशन चैनल है। एजुकेशन चैनल एक पर्टिकुलर वैरायटी के लोग ही देखेंगे जो एजुकेशन से रिलेटेड होंगे, हर कोई इस चैनल को नहीं देखेगा, ठीक। लेकिन यहाँ पे एजुकेशन अपडेट्स, जॉब अपडेट्स भी डालता हूँ मैं, तो वो भी है। इवन फैक्ट्स भी, फैक्ट्स का भी प्लान कर रहा हूँ मैं, जो बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स होते हैं उनके भी वीडियोस प्लान कर रहा हूँ, वो सब भी यहाँ पे आएंगे। तो आपकी हेल्प चाहिए, और वो कैसे, आप अपना पूरा इंकरेजमेंट कमेंट ड्रॉप करिए, इनकरेज करिए हमें, तो अच्छा लगता है, काम करने में मज़ा आएगा हमें भी और आपको भी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।